नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम, जय श्री bageshwardham. तो आपको तो पता ही है कि नवरात्रों के पावन दिन चले हुए हैं। इन दिनों में सभी लोग माता की पूजा पाठ और व्रत आदि रखते हैं और अपने लिए मंगल कामना का वर मांगते हैं। लेकिन दोस्तों, इन दिनों में माता हमें बहुत से ऐसे संकेत देती है जिनसे वो हमें समझाती है कि माता ने आपकी सेवा स्वीकार कर ली है। तो दोस्तों, आज की video में हम इन्हीं चार संकेतों के बारे में जानने वाले हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो बात करते हैं पहले संकेत की। तो अगर आपकी नींद नवरात्रों के दिनों में सुबह चार बजे खुलती है तो इसे बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है, क्योंकि दोस्तों आपको तो पता ही है कि ये समय ब्रह्म मुहूर्त का कहलाता है। यह संकेत बताता है कि आप माता की सच्ची भक्ति कर रहे हो, वह माता आपसे प्रसन्न है। दूसरा संकेत, अगर नवरात्रों में आपका मन प्रसन्न रहने लगे, वह माता की पूजा पाठ में मन लगने लगे, वह पूजा करते समय आपका मन शांत रहे, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि माता की कृपा आप पर हो रही है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं तीसरे संकेत की। अगर नवरात्रों में माता की माला से फूल निकल कर गिर जाए तो बहुत ही शुभ माना जाता है। चौथा संकेत, अगर आपके द्वारा जलाई गई अखंड ज्योति पूर्ण रूप से जलती रहती है या तथा धूप दीप अगरबत्ती का धुआं माता की प्रतिमा की तरफ जा रहा होता है तो आप मान लेना कि माता ने आपकी पूजा स्वीकार कर ली है और आप पर माँ दुर्गा की कृपा होने वाली है। तो माता रानी का आगमन आपके घर में पूर्ण रूप से हो गया है। तो दोस्तों, इन नवरात्रों में आप भी माता की कृपा पाना चाहते हैं तो इन संकेतों का ध्यान रखें। तो दोस्तों, आज की video में बस इतना ही। video अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय माता दी।